Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज के लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो बिना टाइम वेस्ट के सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और उसके बाद करेंगे हम कुछ डिस्कस, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं question number twelve. Question number twelve में हमसे कह रहा है compute the working capital requirement from the following details. कुछ हमें डिटेल्स दे रखी है, जैसे कि बजटेड सेल दे रखा है और यहाँ पे यूनिट्स दे रखी है कितनी पर एनम, एक लाख तीस हजार, ठीक है। सेलिंग प्राइस दे रखा है eighty percent, eighty rupees per unit. Raw material cost दे रखे forty percent of selling price. इसका मतलब रॉ मटेरियल कितना आएगा, फोर्टी परसेंट ऑफ इसका सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस कितना, एटी, तो एटी का फोर्टी परसेंट निकाल लेंगे, वो आ जाएगा हमारा रॉ मटेरियल, और आपके निकालेंगे तो आएगा थर्टी टू। उसके बाद डायरेक्ट लेबर दे रखा है, डायरेक्ट लेबर में भी सेम उन्होंने ऐसे ही बोला thirty percent of selling price, तो थर्टी परसेंट निकालेंगे इसी सेलिंग प्राइस का, वो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। ऐसे नेक्स्ट हमसे बोला मैन्युफैक्चरिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिंग ओवरहेड्स। जो मैन्युफैक्चरिंग एडमिनिस्ट्रेटिंग ओवरहेड्स है वो कितना है, ten percent of selling price, तो टेन परसेंट निकालेंगे सेलिंग प्राइस का, अस्सी है, आठ हो जाएगा। सेलिंग ओवरहेड्स, अब देखो यहाँ पे सेलिंग ओवरहेड्स भी दे रखा है। जो ये सेलिंग ओवरहेड है इसका मतलब जो प्रोडक्ट हमने सेल किया उसको सेल करने के लिए जो हमें कुछ खर्चे करने पड़े उसको बोला सेलिंग ओवरहेड। ये सेल हम कब करेंगे, कब करते हैं, जब हम सेल, जब हमारा प्रोडक्ट बनके तैयार हो जाता है। तो इसका मतलब ये वाला जो अमाउंट है फोर पॉइंट एट ये फिनिश गुड्स में नहीं आएगा, क्योंकि जो प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया वो तो बस तैयार हो गया, टोटल कॉस्ट आ गया, उसका जो सेलिंग के लिए जो हमने खर्चे किए उसमें इंक्लूड होगा, यानी कि ये डेटर्स में इंक्लूड होगा, ठीक है। ये बात आप याद रखेंगे अगर सेलिंग ओवरहेड्स दे रखा है। अभी तक हमें ये नहीं दिया होता था, केवल वेजेस, रॉ मटेरियल और डायरेक्ट लेबर ये दिया होता था बस। लेकिन अब की बार हमें सेलिंग ओवरहेड्स दे रखा है, तो उसका मतलब ये सेलिंग का खर्चा है। सेलिंग का वो है कि जब हम प्रोडक्ट सेल करेंगे, प्रोडक्ट बन के जब तैयार हो जाएगा तो उसका जो टोटल कॉस्ट आएगा वो केवल रॉ मटेरियल, डायरेक्ट लेबर और यहाँ वेजेस का होगा केवल, ठीक है। सेलिंग ओवरहेड्स वो डेटर में इंक्लूड होगा। आगे कुछ अदर इन्फॉर्मेशन दे रखी है, उसमें लिखा हुआ है साफ साफ। फर्स्ट पॉइंट है raw material will be carried in a stock of five for five weeks. Raw material five weeks के लिए जाता है तो फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी टू करेंगे। फैक्ट्री प्रोसेसिंग डब्ल्यू आई पी है ये, विल टेक थ्री वीक्स। इसको कितना टाइम लगता है, थ्री वीक्स लगता है। Finish goods will remain in a stock for four week. जो फिनिश गुड्स होते हैं वो कब तक रहते हैं, चार हफ्तों तक रहते हैं। सप्लायर्स प्रोवाइड, सप्लायर्स कौन होते हैं, हमारे क्रेडिटर्स होते हैं, और उसको हम कितना टाइम देते हैं, छह वीक्स, सिक्स वीक्स का देते हैं। वेयर एज जबकि डेटर्स को अलाउ करते हैं हम चार हफ्तों का टाइम। फिफ्थ पॉइंट है time lag in a payment of wages is two weeks. तो वेजेस के लिए जो टाइम है वो कितना है, केवल टू वीक्स का, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नीचे लिखा हुआ है, इसको देखते हैं।
You may assume that material is introduced in the beginning of the production cycle, whereas labor and overheads accrue evenly. A minimum cash balance, cash balance given है, यानी कि करंट एसेट साइड जाएगा, 1 lakh is expected to be maintained. ठीक है, तो ये है हमारा क्वेश्चन। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, जैसे कि हम हमेशा सबका कॉस्ट पर यूनिट निकालते हैं, रॉ मटेरियल, WIP, finish goods और फिर उसका टोटल करते हैं, जो कि हम यहाँ पे फिनिश गुड्स का टोटल कॉस्ट मिलता है वो सब हम कर लेते हैं। ठीक है, देखो गाइस इस तरीके से सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे वर्किंग नोट 1 और यहाँ हम सबका टोटल कॉस्ट निकाल रहे हैं, मैं यहाँ लिख देती हूँ। तो रॉ मटेरियल दे रखा है, अब रॉ मटेरियल का प्राइस हम कैलकुलेट करेंगे। रॉ मटेरियल का जो कॉस्ट है वो हम एटी परसेंट, एटी रुपीज का 40% निकालेंगे तो ये आ जाएगा 32। उसके बाद हम लेते हैं डायरेक्ट लेबर। डायरेक्ट लेबर में हमसे बोला था कि जो 80 रुपीज है, ये 80 रुपीज वो है जो सेलिंग प्राइस हमें बुक में गिवन था। ठीक है, तो डायरेक्ट लेबर है ये और इसका हमसे बोला था 30% निकालो, तो 30% हो जाएगा हमारा डायरेक्ट लेबर और ये आएगा 24। उसके बाद देखो लिखा हुआ था मैन्युफैक्चरिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स, तो इसको मैं ओवरहेड्स लिख देती हूँ केवल, ये एक तरीके की वेजेस आप बोल सकते हो। ये कितना था 80 रुपीज का, उसका 10%, तो ये हो जाएगा केवल 8 रुपए। इसको आप सबको टोटल कर लेंगे तो ये आएगा 4 और 2 6, 6 और 8 68, 6 कैरी, 6 और 3 9 और 10, इसका हम टोटल करेंगे तो ये 64 आएगा। ठीक है, 64, इसका मतलब ये हमारा टोटल कॉस्ट है जो कि प्रोडक्ट बनाने के लिए खर्चा आता है। इसको हम फिनिश गुड्स बोल सकते हैं। जो फिनिश गुड्स पे जो टोटल हमारा जो खर्चा आता है वो कितना आता है, इतना आता है 64। ठीक है, ये पर यूनिट का प्राइस गिवन होता है। ठीक है, तो 64 रुपीज हमारे लगते हैं एक यूनिट को तैयार करने में। तो ये फिनिश गुड्स मतलब जो गुड्स बन जाता है, प्रोडक्ट का पूरा खर्चा बता रहा है यहाँ पे। ठीक है, 64 ये हो गया। अब उसके बाद यहाँ पे हमें एक और गिवन था सेलिंग ओवरहेड। इसको गाइस हम सेलिंग के लिए जो खर्चा है उसको बता रहा है, तो इसको हम डेटर्स में इंक्लूड करेंगे। ठीक है, क्योंकि सेल हम जब कर रहे हैं जब प्रोडक्ट बन जाता है, तो प्रोडक्ट बन गया तो यहाँ पे तो कोई सेलिंग का खर्चा नहीं हुआ, इसके बाद हुआ है। तो और ये कितना था, ये था 6%, ये था 80 का 6%, ये आ जाएगा 4.8। ठीक है, तो इसको हम डेटर्स में लेंगे, डेटर्स में, डेटर्स में इसका मतलब कितना अमाउंट लेंगे, 64 नहीं लेंगे, कितना लेंगे, 68.8। डेटर्स में हम ये वाला लेंगे। ठीक है, समझ गए आप लोग। अब बारी आती है डब्ल्यू आई पी की। अभी डब्ल्यू आई पी का तो हमने कुछ करा ही नहीं, तो डब्ल्यू आई पी का मैं यहाँ छोटा सा यहाँ लिख देती हूँ और यहीं कर लेते हैं। जैसे रॉ मटेरियल जो होगा वो कितना लेंगे डब्ल्यू आई पी के लिए, पूरा लेंगे 32 का 32। उसके बाद डायरेक्ट लेबर हाफ लेंगे, मैंने आपको समझा रखा हमेशा हाफ कर दो ओवरहेड्स और डायरेक्ट लेबर का, और 8 का क्या बन जाएगा 4। ये, अ, हमने, अ, लेबर का करा है, ये हमने ओवरहेड करा है, या तो ओवरहेड लिख लो या वेजेस लिख लो। ठीक है, बुक में हमें एडमिनिस्ट्रेटिव मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस कुछ इस तरीके से गिवन है, इसको आप टोटल कर लेंगे, ये आ जाएगा 48। ठीक है, तो ये हमारा प्राइस आया है डब्ल्यू आई पी के लिए। ठीक है, बस अब तो हम पूरा क्वेश्चन कर सकते हैं आसानी से। तो यहाँ हेडिंग डालेंगे सबसे पहले, वही आपको लिखना है statement showing working capital requirement particular amount, एक लाइन खींच देंगे। अब शुरू करेंगे यहाँ से करंट असेट्स। करंट असेट्स में हम सबसे पहले कैश लिख लेते हैं, कहीं रहना जाए, और कैश हमें बुक में ही गिवन था, बता रखा था एक लाख, तो मैं यहाँ पे एक लाख कैश लिख दिया मैंने। उसके बाद हमारा रॉ मटेरियल आएगा। अब रॉ मटेरियल कितनी यूनिट्स है, एक लाख तीस हजार यूनिट्स है। रॉ मटेरियल कितना था प्राइस, थर्टी टू, देखो, और कितने वीक्स गिवन थे इसके ऊपर, फाइव वीक्स। तो हम यहाँ लिखेंगे फाइव डिवाइड बाय फिफ्टी टू और इसका प्राइस था थर्टी टू, ठीक है। उसके बाद बारी आती है रॉ मटेरियल हो गया, अब आएगा W I P. W I P के लिए हमने यहाँ पे एक लाख तीस हजार यूनिट तो वही लेना है, और वीक्स हमें यहाँ पे गिवन था थ्री वीक्स, ठीक है, बुक में ही गिवन था, और अभी हमने प्राइस निकाल लिया फोर्टी एट, अब ये निकाला था ना, ठीक है, ये आ गया, बुक्स में गिवन था ये W I P, factory processing will take three weeks, इस तरीके से लिखा हुआ था, ठीक है। अब आ जाओ फिनिश गुड्स पे, तो यहाँ लिखेंगे फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स में भी यही हमें एक लाख तीस हजार ही यूनिट लेनी है। टाइम हमें गिवन था चार हफ्तों का, ये बुक में गिवन था, और हमने फिनिश गुड्स पे कौन सा कॉस्ट लिखना है, ये वाला सिक्सटी फोर, ठीक है, टोटल कॉस्ट जो आ रहा है यहाँ लिखेंगे सिक्सटी फोर, ठीक है। फिनिश गुड्स के लिए ये हमें गिवन था टाइम फोर वीक्स का। अब आगे आएगा डेटर्स। डेटर्स के लिए भी हमें ये पूरा एक लाख तीस हजार यूनिट लेना है। डेटर्स के लिए हमें टाइम अलाउ था four weeks divided by fifty two, और इसके लिए हम कौन सा कॉस्ट लेंगे, price per unit sixty eight point eight वाला, ठीक है, सेलिंग का खर्चा ऐड करते हुए तो सिक्सटी एट पॉइंट एट आ जाएगा यहाँ। अब इनको कैलकुलेट करके यहाँ लिख लेंगे, ठीक है, ठीक है, ये हमने लिख लिया है। एक सेकंड, ये गाइस यहाँ पे ये एक एरो बना देती हूँ मैं, क्योंकि ये अमाउंट यहाँ पे आना था, मैंने एक लाइन नीचे लिख दिया तो ये एक एक कदम ऊपर आएँगे सारे अमाउंट, ठीक है। अब बारी आती है करंट लायबिलिटीज की, तो यहाँ हम हेडिंग डालेंगे करंट लायबिलिटीज। लायबिलिटीज यहाँ पे सबसे पहले हम लेंगे क्रेडिटर्स को। क्रेडिटर्स कौन होता है, जिससे हम रॉ मटेरियल परचेज करते हैं, वो हमारे क्रेडिटर्स होते हैं। तो एक लाख तीस हजार यूनिट हमने खरीदी थी, और यहाँ पे रॉ मटेरियल वाला प्राइस आएगा यानी कि थर्टी टू, और उसको टाइम पीरियड अलाउ करते हैं हम six divide by fifty two, six weeks का। अब बस अब आएगा हमारा वेजेस, जिसमें बोल रहा था time lag in payment of wages in two weeks. Two weeks का हम उसको टाइम करते हैं, तो यहाँ two divide by fifty two, wages यानी कि ये, ये बताओ कौन से, डायरेक्ट लेबर या ओवरहेड या सेलिंग ओवरहेड या रॉ मटेरियल, बताओ वेजेस कौन सा आएगा यहाँ पे, वेजेस आएगा ये, क्योंकि लेबर को जो हम खर्चा देते हैं वो ही हमारा वेजेस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी फोर, इसका प्राइस ट्वेंटी फोर है ना, इसलिए मैंने ट्वेंटी फोर लिखा है, देखो ठीक है, तो ट्वेंटी फोर। अब इसको कैलकुलेट कर देंगे बस, यहाँ पे मैं इन्हें सॉल्व करके लिखूंगी तो ये आएगा, ठीक है। इसको टोटल कर दो, टोटल करके मिल जाएगा ये सिक्स लाख। अब इसके बाद हमें वही निकालना है, ए माइनस बी करना है, working capital निकालना है, working capital A minus B, ठीक है। तो इसमें से अमाउंट में से इसमें से इसे माइनस कर दो, छह लाख घटा दो तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो यही हमारा आंसर है fifteen lakh eighty eight thousand. तो आज इसके साथ ही क्वेश्चन फिनिश हुआ। अब हम कुछ करते हैं डिस्कस, जो कि मैंने आपसे कहा था पहले हम क्वेश्चन करेंगे उसके बाद डिस्कस करेंगे। तो ये तो गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था, फिनिश हो गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। इसमें कुछ भी नहीं था, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो हमें डेटर के लिए लेना है अमाउंट वो सिक्सटी एट पॉइंट एट क्यों लेना है, क्योंकि वो सेलिंग ओवरहेड्स है, और यहाँ पे सिक्सटी फोर ही लेना है फिनिश गुड्स में, क्योंकि टोटल कॉस्ट हमारा जो खर्चा है प्रोडक्ट बनाए वो सिक्सटी फोर आया है, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है बस, और कुछ भी नहीं था, बाकी सब वैसे ही था जैसे आप अभी तक करते आए हैं, ठीक है। तो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व फिनिश होता है। अब हम बताती हूँ मैं आपको क्या बताना चाह रही थी गाइस। सबसे पहले तो ये, अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या कुछ भी अगर आपके डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट करके, मेल करके। दूसरी बात, अगर आपको कोई भी किसी भी तरह के किसी भी टॉपिक के नोट्स चाहिए financial management के ही, तो आप मुझे वो बता सकते हैं, मैं आपको अवेलेबल करा दूंगी इन पीडीएफ फॉर्म, ठीक है। तो आप मुझे वो बता सकते हैं मेल करके, कमेंट करके। तीसरी बात, अगर आप लोग अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उसके बाद आप मास्टर करेंगे, एम कॉम करेंगे, एम बी ए करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे ही, खाली तो नहीं बैठेंगे। अगर आप एम कॉम करना चाहते हैं तो देखो हमें अच्छे से पता है, कोई भी अगर आपको पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम या कोई और प्रोग्राम करना होता है तो हमें एंट्रेंस देना पड़ता है। अगर आप एंट्रेंस देते हैं तो एंट्रेंस ऑनलाइन होता है। ऑनलाइन होने के कारण के क्वेश्चन पेपर्स हमारे पास नहीं हो पाते हैं, नहीं अवेलेबल नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे पास एम कॉम के दिल्ली यूनिवर्सिटी के फाइव इयर्स के जो क्वेश्चन पेपर है और वो विद आंसर है, अगर आपको लेने हैं तो आप वो ले सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कमेंट और मेल में, तो मैं आपको वो भी अवेलेबल करा दूंगी। और वो फाइव इयर्स के क्वेश्चन पेपर है, एम कॉम के हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से जो एग्जाम कंडक्ट करते हैं वो, और विद आंसर है, एक्सप्लेनेशन भी है उनमें, ठीक है। तो आप मुझसे वो ले सकते हैं अगर आपको लेने हैं तो। और इसके अलावा भी अगर आपकी कोई रिक्वायरी है, कुछ भी इसके अलावा कुछ रहता है आपको, तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो गाइज आज के लेक्चर में इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye, take care, and if you are new to the channel then subscribe it. Bye.